मा ऐसी होती है बिमल बहुत परिशान था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस परिस्थिती से कैसे निवटे वो अपनी मा को बहुत चाहता था किन्तु उसकी पत्ने और बच्चे उसकी मा से बहुत दूर भागते थे क्योंकि उसकी मा की एक आँख नहीं थी साथ ही उसकी कमर भी 90 अंस पर जुकी थी वैसे वह अपना काम सब खुद कर लेती है किन्तु फिर भी वो उसकी पत्ने और बच्चों के लिए हमेशा खटकती है दादी आप उपर के कमरे में जाओ मेरे दोस्त आ रहे हैं बिमल के बेटे अखिल ने बड़े बेरुखी से कहा पर बेटा मैं तो यहां बहुत दूर बैठी हूँ बिमल की मा ने बहुत प्यार से कहा नहीं आप उनके सामने मत रहो वो मुझे चिढ़ाते हैं अखिल ने जोर से डाटते हुए कहा क्या हुआ अखिल क्यूं चिला रहे हो बिमल की पत्नी कामनी ने किचन से ही आवाज लगाई देखो न मा ये दादी यहीं ड्राइंग रूम में बैठी हैं और मेरे दोस्त आ रहे हैं अखिल ने सिकायत भरे लहजे में कहा मा जी आप उपर चली जाओ क्यूं हम लोगों को लजवाती हो कामनी ने बेटे का पच लेते हुए कहा बेचारी सरस्वती चुपचाप उठकर जीने के सहारे उपर जाने लगे कमर जुकी होने के कारण उन्हें उपर चढ़ने में बहुत परिसानी हो रही थी किन्तु वो पूरी ताकत से उपर के एक अकेले कोने वाले कमरे में जाकर बैठ गए बिमल बाजू के कमरे में सब सुन रहा था उसे कश्ट हो रहा था कि उसकी मा को अपमानित होना पड़ रहा है किन्तु वो असहाय था अगर वो कुछ कहता है तो पत्नी और बच्चे उसका विरोध करने लगते हैं दूसरे उनके तर्क भी सही लगते हैं चुनकि वो एक प्रशासनी का धिकारी था उसका सामाजी किस्तर बहुत उचा था उसकी ससुराल भी एक उच घराने में थी अतव चुपचाप इस तरह हर दिन अपनी मा को अपमानित होते देखता रहता था रात को विमल के पत्नी ने कहा देखो जी अब कुछ करो कल कलेक्टर साहब के पत्नी आई थी मा जी अपनी देशी धुनधारा में उनसे मिली मुझे बहुत सर्मा रही थी बताते हुए कि ये मेरी सास है मैंने कह दिया कि दूर की रिष्तेदार है हिलाज कराने आई है बिमल को रोना आ गया किन्तु फिर भी वच्चुप रहा उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे अपने बेटे की मन स्तिती को सरस्वती अच्छी तरह से जानती थी और बेटे को कोई कष्ट ना हो इसलिए वो हर बात को चुपचप सह लेती थी बिमल बहुत उदास रहने लगा एक तरफ परिवार और सामाजे की स्तर पर जीने की प्रतिबधता थी तो दूसरी और मा आखिर मा से अपने बेटे की यह हालत नहीं देखी गई एक दिन उसने अपने बेटे से कहा बिमल बहुत दिन हो गया है मैं अपने गाउं जाना चाहते हूं मुझे वहां पहुचा दो मेरा यहां मन नहीं लग रहा किन्तु मा वहां तो कोई नहीं है तुम्हारी देखवाल कौन करेगा बिमल ने आश्चर इसे पूछा अरे सब गाउं वाले तो हैं और वो तुम्हारे मामा जी तो उसी गाउं में रते हैं और फिर हम सारी वेवस्ताएं कर आएंगे न कामनी को तो जैसे मन की मुराद मिल गई हो हाँ बेटा बहुत सही कह रही है सरस्वती ने लंबी सांस लेते हुए कहा बिमल जानता था कि गाउं में मा की देखवाल करने वाला कोई नहीं है लेकिन अपनी पतने की जित के काऱ हुए अपनी मा को गाउं छोड़ने पर विवस हो गया मा को गाउं छोड़कर आते वक उसे रोना आ रहा था तथा अपनी बेवसी पर गुस्सा भी आ रहा था किन्तु परिवार पतने और समाज ने उसके इन मनोभाओं को दबा दिया और वो सुकून सा महसूस करने लगा कुछ दिनों के बाद उसके चाचा जो अमेरिका में रहते थे आने वाले थे जब बिमल बहुत छोटा था उसके पिता जीवी थे तब वो भारत आये थे और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे पूरा परिवार और आसपरोस बहुत उच्छाहित था अमेरिका से बिमल के डॉक्टर चाचा आ रहे थे डॉक्टर रमेश ने जैसे ही घर में कदम रखा सबने मिलकर बहुत उच्छाह से उनका स्वागत किया क्यूं विमल भावी नहीं दिख रही कहा है डॉक्टर रमेश ने उच्छुकता पुर्वक पूछा जी वो गाउं में रहती हैं यहां उनका मन नहीं लगा कामनी ने सपाट लहजे में उत्तर दिया डॉक्टर रमेश ने विमल की ओर देखा तो विमल ने अपने आखे जुका ली डॉक्टर रमेश सब समझ गए बोलें कल हम भावी से मिलने गाउं चलेंगे सब लोग दूसरे दिन सभी लोग गाउं के घर में पहुचे देखा कि सरस्वती को बहुत तीज बुखार है और वो पलंग पर असहाय पड़ी है डॉक्टर रमेश दोड़ कर सरस्वती के पास गए उनके पैर छूकर रोने लगे सरस्वती की ये हालत उनकी कलपना से परे थी वह बेटा विमल तूने तो नाम मुजागर कर दिया अपने मा की ये हालत दे कर तुझे तो शर्म भी नहीं आ रही होगी डॉक्टर रमेश ने विमल को लगभग डाटते हुए कहा नहीं देवर जी विमल का कोई दोस नहीं है मैं खुद गाओं आई थी सरस्वती ने अपने बेटे का बचाओ किया मुझे सब पता चल रह गया भावी आप चुप रहो क्यूं बहुत तुम्हें अपनी सास की कुरूपता पसंद नहीं है समाज में तुम्हें नीचा देखना पड़ता है ना है ना डॉक्टर रमेश ने कामने की और बैंक से देखा कामने निरुत्तर होकर बिमल को देखने लगी आज तुम जिस सामाजिक इस्तर पर हो वो इन्हीं के संगर्सों की देन है और बेटा बिमल तुम्हें सायद मालूम नहो कि बच्मेन में जब तुम एक साल के थे तब छट से नीचे गिरने के कारल तुम्हारे एक आफ फूट गई थी और तुम्हारे रीड की हड़ी में भी समस्या थी तब तब तुम्हारी इसी कुरूप माने अपनी एक आंख और अपना बोन मेरो तुम्हें दे कर इतना सुंदशोरूप दिया था कामने बेटा इतने सारों तक संघर्ष करके बेटे को उस प्रसासनी कदिकारी बनाने वाली इस संघर्ष सिल औरत की तुम लोगों ने यह दसा कर दी तुम्हें इस वर कभी माफ नहीं करेगा डॉक्टर रमेश की यांकों से अशुरू जलधारा बह रही थी अब भावी आप मेरे साथ अमेरिका जाएंगी यहां इन स्वार्थी लोगों के बीच नहीं रहेंगी डॉक्टर रमेश ने सरुस्टी से कहा बीमल को तो काटो तो खून नहीं था डॉक्टर रमेश जो उनके चाचा थे उन्होंने जो राज बताया उसके बाद तो बीमल को यही लग रहा था कि उससे ज़्यादा पापे इनसान इस दुनिया में कोई और है ही नहीं वह दोड़ता गया और मा सरुस्टी के कदमों से लिपट गया मा मेरा अपराद अच्छम में है मैं जान बूच कर चुक्पी साधी रहा आपका आप मान करवाता रहा अब सिर्फ आप ही उस घर में मेरे साथ रहेंगी और कोई नहीं बिमल ने आगने दृष्टी से अपनी पत्नी और बच्चों को देखा कामनी को भी बहुत पस्चरताप हो रहा था किन्तो उसकी इमत नहीं हो रही थी कि वो सरुस्टी से आँख मिलाए सरुस्टी ने कामनी की मनह जितिती को समझ कर उसको पुछकारते हुए अपने पास ब तुझे ही घर से बाहर निकाल दूगी कामनी और बच्चों ने सरुस्टी के पैर पकड़ते हुए अपने बेवहार पर माफी मांगे और मा के हिर्दय ने सबको माफ कर दिया धन्यवादो